नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं नब्बे के दशक के कुछ ऐसे बॉलीवुड एक्टर जिन्होंने जी हाँ एक से एक हिट फिल्में दिए हैं, लेकिन आज वो गुमनाम हो गए हैं। जी हाँ, इतने सारे फिल्में देने के बावजूद भी आज वे गुमनाम हो गए हैं। जी हाँ, आज के दशक में देखा जाए तो उनका कोई फिल्म नहीं आ रहा है, लेकिन नब्बे के दशक में जी हाँ एक से एक धड़ाधड़ फिल्में आ रहा था और उन्होंने बहुत सारे हिट फिल्में बॉलीवुड को दिए हैं जिसे लोग भूल कर भी नहीं भूल पाएंगे। तो कुछ ऐसे ही एक्टरों के बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं जिन्होंने नब्बे के दशक में एक से एक हिट फिल्में दिए थे और आज वे गुमनाम की ज़िंदगी जी रहे हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारे पहले नंबर पे हैं harish kumar जी। जी हाँ, harish kumar जी का जन्म एक अगस्त उन्नीस सौ पचहत्तर को हैदराबाद में हुआ था और इन्होंने बॉलीवुड को एक से एक हिट फिल्में दिए हैं। जी हाँ, वैसे तो harish kumar जी ने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत चाइल्ड आर्टिस्ट से जी हाँ किए थे। उन्नीस सौ इक्यासी की फिल्म एक ही भूल, जी हाँ, इस फिल्म में चाइल्ड आर्टिस्ट का काम harish kumar जी ने किया था और इस फिल्म के बाद जीवन धारा, फर्ज और कानून, प्रेम तपस्या, अंधा कानून जैसे फिल्मों में भी चाइल्ड आर्टिस्ट का काम harish kumar जी ने किया था। और वैसे इन्हें लीड एक्टर में बात करें तो उन्नीस सौ इक्यानवे की फिल्म प्रेम कैदी, जी हाँ, इस फिल्म में लीड एक्टर का काम किया था और ये फिल्म बहुत ही ज़्यादा हिट हुआ था और इसी फिल्म से ही harish kumar जी को पहचान मिला था। और इस फिल्म के बाद उन्नीस सौ तिरानवे की फिल्म तिरंगा, जवाब, भीष्मा, छोटा चेतन, बुलंदी, इंतकाम जैसे फिल्मों में जी हाँ harish kumar जी ने काम किया था और बॉलीवुड को एक से एक हिट फिल्में दिया था जिसे लोग कभी नहीं भूल पाएंगे। जी हाँ, जब तलक दुनिया रहेगा तब तलक harish kumar जी का नाम रहेगा। लेकिन आज देखा जाए तो आज harish kumar जी का बहुत ही कम फिल्में जी हाँ हिंदी में मिलता है। अदर लैंग्वेजों में जी हाँ वैसे तो मिलता है, लेकिन आज हिंदी में देखा जाए तो इनकी जो फिल्में हैं बहुत ही कम, बहुत ही कम मिलता है और वे हिंदी सिनेमा से गुमनाम हो गए हैं। तो हमारे दूसरे नंबर पे हैं vivek mushran जी। जी हाँ, एक दशक के सुपरस्टार कहे जाने वाले Actor vivek mushran जी, जिन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे से अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत किया था और बॉलीवुड को एक से एक हिट फिल्में जी हाँ दिया था, लेकिन आज वे गुमनाम हो गए। जी हाँ, हिंदी सिनेमा से आज वे गुमनाम हो गए हैं। वैसे देखा जाए तो vivek mushran जी का जन्म नौ अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को उत्तर प्रदेश में हुआ था और इन्होंने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे से जी हाँ फिल्म सौदागर से किया था, जो सुपर डुपर हिट हुआ था। और इस फिल्मों के बाद जी हाँ vivek mushran जी को जैसे फिल्मों का लाइन ही लग गया था, जैसे फर्स्ट लव लेटर, सातवां आसमान, प्रेम दीवाने, बेवफा से वफा, इंसानियत की देवता, दिल है बेताब, राम जाने जान, छोटा सा घर, सनम जैसे फिल्मों में काम करने के बावजूद भी आज वे गुमनाम हो गए हैं। जी हाँ, नब्बे के दशक में इतने सारे हिट फिल्में दिए हैं, लेकिन आज विवेक जी जी हाँ गुमनाम हो गए हैं। हिंदी सिनेमा में देखा जाए तो उनकी बहुत ही कम फिल्में जी हाँ आ रहे हैं। और वैसे देखा जाए तो बहुत सारे टीवी सीरियलों में भी विवेक जी ने काम किए हैं और बॉलीवुड को एक से एक हिट फिल्में दिए हैं, लेकिन आज वे गुमनाम हो गए। जी हाँ, हिंदी सिनेमा से आज वे गुमनाम हो गए हैं। तो हमारे तीसरे नंबर पे हैं avinash wadhwan जी। और इन्होंने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत उन्नीस सौ छियासी की फिल्म प्यार हो गया से किया था। और इस फिल्म के बाद इंसाफ की पुकार, आवाज़ दे कहाँ है, रुपया दस करोड़ जैसे फिल्मों में काम किए। लेकिन सन उन्नीस सौ इक्यानवे की फिल्म आई मिलन की रात, जी हाँ, ये फिल्म सुपर डुपर हिट हुआ और इस फिल्म से जी हाँ अविनाश जी को पहचान मिला। और इस फिल्म के बाद फिर क्या था, जी हाँ एक से एक हिट फिल्में अविनाश जी ने दिए, जैसे पुलिस और मुजरिम, मीरा का मोहन, जुनून, गीत, बलमा और न जाने से बहुत से फिल्में हैं जिनमें अविनाश जी ने काम किए और बॉलीवुड को एक से एक हिट फिल्में दिए। जी हाँ, तीस से भी ज़्यादा फिल्मों में काम किए और आज वे देखा जाए तो जी हाँ हिंदी सिनेमा जगत से वे गुमनाम हो गए हैं। इतने सारे हिट फिल्में देने के बावजूद भी अविनाश जी आज गुमनाम हो गए हैं। जी हाँ, इनके फैमिली के बारे में बात करें तो इनके वाइफ का नाम है नताशा वाधवान जी, जो दो हज़ार में इनकी शादी हुआ था। और इनके बच्चे हैं एक सम्राट वाधवान जी। जी हाँ, और आज अविनाश जी हिंदी सिनेमा से गुमनाम हो गए हैं और नब्बे के दशक में इन्होंने एक से एक हिट फिल्में दिए थे, जिसे लोग भूल कर भी नहीं भूल पाएंगे। जब तलक दुनिया रहेगा तब तलक अविनाश जी के फिल्में जी हाँ याद रखेंगे, क्योंकि इनके फिल्में में जो गीत होते थे उसे लोग भूल कर भी नहीं भूल पाएंगे। तो हमारे चौथे नंबर पे हैं rahul roy जी। जी हाँ, इन्होंने नब्बे के दशक में धमाल ही मचा दिया था। इन्होंने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत से ही जी हाँ बॉलीवुड में तहलका ही मचा दिया था। इनके फिल्में जो इतने हिट हुए थे जिसे लोग सदियों तक याद रखेंगे, भूल नहीं पाएंगे। तो rahul roy जी का जन्म नौ फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ को हुआ था और इन्होंने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत उन्नीस सौ नब्बे की फिल्म आशिकी, जी हाँ ये फिल्म सुपर डुपर हिट हुआ था। और इस फिल्म के बाद rahul roy जी को पीछे मुड़ के देखना नहीं पड़ा था, चाहे इस फिल्म का गीत हो या फिल्म हो, दोनों ही बहुत ही ज़्यादा हिट हुआ था। लेकिन आज rahul roy जी है वो जी हाँ हिंदी सिनेमा से गुमनाम हो गए हैं। अगर इनके हिट फिल्मों के बारे में बात करें तो आशिकी के बाद प्यार का साया, जुनून, सपने साजन के, गुमराह, फिर तेरी कहानी याद आई, मझधार, नसीब, तूने मेरा दिल ले लिया, अफसाना दिल वालों का जैसे फिल्मों में काम करने के बावजूद भी जी हाँ rahul roy जी अब हिंदी सिनेमा से गुमनाम हो गए हैं। नब्बे के दशक के सुपरस्टार कहे जाने वाले जी हाँ rahul roy जी आज हिंदी सिनेमा से गुमनाम हो गए हैं। भले ही आज rahul roy जी के फिल्में नहीं आ रहे हैं, लेकिन उन्होंने जो नब्बे के दशक में जी हाँ फिल्में दिए हैं उन्हें लोग कैसे भूल सकते हैं। एक से एक हिट फिल्में दिए हैं। जी हाँ, खास करके जो आशिकी फिल्म का जो किरदार था rahul roy जी का, उसे लोग भूल कर भी नहीं भूल पाएंगे। जब तक दुनिया रहेगा तब तक rahul roy जी का जी हाँ नाम रहेगा। तो हमारे पाँचवें नंबर पे हैं jugal hansraj जी। जी हाँ, वैसे देखा जाए तो jugal hansraj जी अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत एक चाइल्ड आर्टिस्ट से जी हाँ किया था और इनका जन्म 26 जुलाई 1972 मुंबई महाराष्ट्र में इनका जन्म हुआ था और इन्होंने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत जी हाँ एक चाइल्ड आर्टिस्ट से किया था और इनकी जो किरदार था उसे लोगों ने बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा पसंद किया था। जी हम लोग बात कर रहे हैं उन्नीस सौ तिरासी की फिल्म मासूम। जी हाँ, इस फिल्म में इन्होंने जो किरदार किया था उसे बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा लोगों ने पसंद किया था और इस फिल्म के लिए इन्हें अवार्ड भी मिला था। और इनके लीड एक्टर में बात करें तो आ गले लग जा, the don, पापा कहते हैं, मोहब्बतें जैसे फिल्मों में जी हाँ jugal hansraj जी ने काम किया था और बॉलीवुड को एक से एक हिट फिल्में दिए थे। लेकिन आज देखा जाए तो jugal hansraj जी जी हाँ हिंदी सिनेमा जगत से वे गुमनाम हो गए हैं। इतने सारे हिट फिल्में देने के बावजूद भी jugal hansraj जी आज हिंदी सिनेमा से गुमनाम हो गए हैं। जी हाँ, मासूम जिन्होंने चाइल्ड आर्टिस्ट से ही अपनी अपनी किरदार के लिए जी हाँ लोहा मनवा लिए थे, आज वे jugal hansraj जी हिंदी सिनेमा जगत से गुमनाम हो गए हैं। भले ही आज वे हिंदी सिनेमा जगत से गुमनाम हो गए हैं, लेकिन हम लोग उनके फिल्में देखकर उन्हें हमेशा याद करते रहेंगे और ये नब्बे के दशक के जी हाँ actor jugal hansraj जी हमेशा हमारे दिलों में रहेंगे। तो हमारे छठवें नंबर पे हैं sumeet saigal जी। जी हाँ, इन्होंने बॉलीवुड को एक से एक हिट फिल्में दिए हैं, लेकिन आज वे हिंदी सिनेमा जगत से गुमनाम हो गए हैं। जी हाँ, sumeet saigal जी का जन्म 18 फरवरी उन्नीस सौ छियासठ को मुंबई महाराष्ट्र में जी हाँ इनका जन्म हुआ था और इन्होंने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत उन्नीस सौ सतासी से किया था। जी हाँ, इंसानियत के दुश्मन, सौतन की बेटी, परम धर्म, ईमानदार जैसे फिल्मों में काम करने के बाद जैसे फिल्मों की लाइन ही लगा दी। जी हाँ, एक से एक हिट फिल्में दी। उसके बाद तमाचा, जुल्म को जलाकर राख कर दूंगा, लास्कार, शानदार, पति पत्नी और तबाया, बाहर आने तक, स्वर्ग जैसा घर, सरफिरा जैसे फिल्मों में जी हाँ काम करने के बावजूद भी आज sumeet saigal जी जी हाँ हिंदी सिनेमा जगत से गुमनाम हो गए हैं। और इन्होंने कई टीवी सीरियलों में भी काम किए हैं, लेकिन आज देखा जाए तो sumeet saigal जी जी हाँ हिंदी सिनेमा से गुमनाम हो गए हैं। इनके अब कोई फिल्में नहीं आ रही हैं, लेकिन इन्होंने अस्सी और नब्बे के दशक में जी हाँ एक से एक हिट फिल्में दिए थे जिसे लोग भूल कर भी नहीं भूल पाएंगे। जब तलक दुनिया रहेगा जी हाँ तब तलक sumeet saigal जी को याद रखेंगे, इन्हें भूल नहीं पाएंगे। जी हाँ, इनके जो किरदार होते थे उसे लोग भूल कर भी नहीं भूल पाएंगे। जी हाँ, वैसे देखा जाए तो sumeet saigal जी ज़्यादातर फिल्मों में लीड एक्टर के रोल में तो काम नहीं करते थे, लेकिन साइड एक्टर के रोल में काम करते थे। फिर भी इनके जो किरदार होते थे उसे लोग भूल कर भी नहीं भूल पाएंगे। बहुत ही ज़्यादा इनके किरदार को लोग जो है वो पसंद करते थे।
तो आज हम लोगों ने बात की बॉलीवुड के कुछ ऐसे एक्टर जी हाँ जिन्होंने नब्बे के दशक में इतने सारे हिट फिल्में दिए थे जिसे लोग भूल कर भी नहीं भूल पाएंगे, लेकिन आज देखा जाए तो वे हिंदी सिनेमा जगत से जी हाँ गुमनाम हो गए हैं। उनके कोई फिल्में नहीं आ रहे हैं और आ रहे हैं तो कोई छोटा मोटा जी हाँ किरदार में उनकी फिल्में आ रहे हैं। भले ही ये नब्बे के दशक के जी हाँ एक्टर आज फिल्मों में नहीं काम कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने जो नब्बे के दशक में ऐसे ऐसे फिल्में दिए हैं जिसे लोग भूल कर भी नहीं भूल पाएंगे। जी हाँ, तो आज हम लोगों ने बात की नब्बे के दशक के कुछ ऐसे एक्टर जिन्हें लोग भूल कर भी नहीं भूल पाएंगे। तो और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thanks दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।